हेलो फ्रेंड्स, पिछले सेशन में हमने computer की परिभाषा की जानकारी ली थी, अर्थात डेफिनेशन के बारे में जाना था। इस सेशन में बात करेंगे हम कंपोनेंट्स ऑफ computer, यानी कि computer के मुख्य भाग के बारे में। computer के मुख्य भाग कौन-कौन से हैं? सबसे पहले मैं बता दूं, इसमें CPU, memory unit, input device, output device, ये मुख्य चार सेक्शन अवेलेबल रहते हैं जिसके बेस पे computer कार्य करता है। तो आइए इन सब के बारे में बारी-बारी से ढंग से जानते हैं ताकि आसानी से हम इससे जुड़े हुए क्वेश्चन आंसर्स का जवाब भी दे पाएं। तो आइए शुरू करते हैं। अगर हम बात करें, इसमें हमारे पास सबसे पहला पार्ट है सीपीयू। सीपीयू अर्थात सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जो हमने शुरू के सेगमेंट में देखा था, जब भी इनपुट डिवाइसेस कोई कमांड या इंस्ट्रक्शन देना चाहती हैं तो सबसे पहले वो सीपीयू के पास जाता है। सीपीयू उस पर प्रोसेसिंग करता है और फिर आगे आउटपुट डिवाइसेस के पास भेजता है। इसीलिए इसे computer का दिमाग भी कहा जाता है। मुख्यतः सीपीयू के दो भाग हैं, कंट्रोल यूनिट और अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, यानी कि सीयू कंट्रोल यूनिट और एएलयू अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। अब ये ध्यान रखिएगा, शॉर्ट फॉर्म्स में या फुल फॉर्म्स में इसकी क्वेश्चन आंसर आते रहते हैं और आपको सभी फुल फॉर्म्स का ध्यान रखना है। सीयू कंट्रोल यूनिट को कहते हैं और एएलयू को अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट कहा जाता है। सीपीयू का पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है। इस तरह के काफी सारे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। हालांकि जैसे मैंने पहले भी बताया, आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आराम से इसको ध्यान देना है, क्योंकि जब हम प्रैक्टिस करते हैं हमारी ई बुक जिसमें हमारे पास काफी सारे सैंपल क्वेश्चन आंसर रहते हैं, तो वहां से काफी सारे आपके क्वेश्चन पहले ही क्लियर हो जाएंगे। तो जैसे मैंने बताया, दो पार्ट हैं, कंट्रोल यूनिट और arithmetic logical unit. Control unit क्या है? कंट्रोल यूनिट computer का वो भाग है जो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल भेज के computer के अलग-अलग हिस्सों में होने वाले ऑपरेशंस को कंट्रोल करता है। एग्जैक्टली ये इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल होते क्या है? आप कभी किसी बटन को ऑन ऑफ करें, जैसे बल्ब का बटन है, अगर उसे आप ऑन करें तो ऑन हो जाएगा, ऑफ करेंगे तो ऑफ हो जाएगा। दो तरह का सिग्नल रहता है मुख्यतः computer में। इसको हम बाइनरी डिजिट की तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिसको अभी मैं बताऊंगा थोड़ी देर में। लेकिन कंट्रोल यूनिट का मुख्य भाग सिग्नल भेजना है। ऑन ऑफ करके वो ऐसे ऐसे सिग्नल क्रिएट करता है जिससे ना केवल ये जानकारी मिलती है कौन से भाग में ऑपरेशन करना है या कार्य करना है, बल्कि ये भी जानकारी मिलती है कि क्या कार्य करना है। तो जो हमारा कंट्रोल यूनिट रहता है, पूरे के पूरे computer की कार्य प्रणाली को, जो कार्य उसमें होते हैं उनको इंस्ट्रक्शंस देता है, अर्थात निर्देशित करता है। और असल में वो प्रोग्राम का एक फ्लो क्रिएट करता है कि सबसे पहले क्या होगा, बाद में क्या होगा और फाइनली आउटपुट क्या आएगा। तो ये कंट्रोल यूनिट का कार्य रहता है, अर्थात डिसीजन से जो रिलेटेड कार्य रहता है वो कंट्रोल यूनिट का रहता है। अब हमारे पास जो दूसरा भाग है वो है arithmetic logical unit. Arithmetic logic unit जो रहता है उसका मुख्य काम रहता है मैथमेटिकल कैलकुलेशंस करना, अंक गणितीय कार्य करना। जैसे जोड़ना, घटाना, गुना भाग करना, इस तरह के जितने भी काम हैं, वो सारे के सारे अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट करता है। इसके अलावा लॉजिक से बने हुए कार्य जिसमें आप कंपेयर करना चाहते हैं डेटा को, जैसे एग्जांपल कौन सा डेटा बड़ा है, कौन सा छोटा है, और डेटा को अगर मर्ज करना है, डुप्लीकेट चेक करने हैं, आपको इस तरह के जो काम करते हैं अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट उनमें भी कार्य करता है। तो इस तरह से ये दो मेन यूनिट रहती है, कंट्रोल यूनिट, अर्थमेटिक यूनिट। तो आइए इसको एक डायग्राम की सहायता से देख सकते हैं। इसमें सीपीयू के अंदर अगर आप देखें तो एएलयू और कंट्रोल यूनिट, ये दो मुख्य भाग हैं। आपका जो भी इंस्ट्रक्शन रहता है इनपुट डिवाइसेस से इस सीपीयू सेगमेंट में आता है और कंट्रोल यूनिट उसको चेक करता है ये डिसीजन किस तरह का है। कंट्रोल यूनिट ये तय करता है कि ये किस प्रकार का मेरे पास कमांड आया है, उसके अकॉर्डिंग कंट्रोल यूनिट ये सिलेक्ट करता है क्या ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन से रिलेटेड कार्य है तो एएलयू को ट्रांसफर करता है, अगर मेमोरी से रिलेटेड कार्य है तो मेमोरी सेगमेंट को, और अगर उसके बाद अगर उसको लगता है कि इन प्रोसेसिंग के बाद कुछ आउटपुट जनरेट हुआ है तो उस कार्य को आउटपुट यूनिट की तरफ ट्रांसफर करता है। तो कंट्रोल यूनिट का मुख्य कार्य पूरे के पूरे एक प्रोसेस को बना के रखना है, कहां से डेटा लिया, हमने उस पर क्या कार्य किया और फाइनली उसको आउटपुट के रूप में कहां प्रदर्शित करना है। इसके साथ एएलयू का जैसे मैंने बताया पिछले एग्जाम्पल में कि एएलयू का मुख्य कार्य है जो भी आपके मैथमेटिकल कैलकुलेशंस हैं उन पे काम करना है। जैसे आपका मैथ्स के अकॉर्डिंग प्लस करना है, माइनस करना है, गुना करना है, भाग करना है, इस तरह की कैलकुलेशंस आपके पास सीपीयू के एएलयू सेगमेंट करने वाला है। इसके अलावा यदि आप नीचे की तरफ देखें तो मेमोरी सेगमेंट है। तो अभी हमने जो पढ़ा वो सीपीयू के बारे में पढ़ा, जिसमें हमने एएलयू और सीयू यूनिट के बारे में पढ़ा। अब बात करते हैं मेमोरी यूनिट की, जो इसे नेक्स्ट सेगमेंट है, हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है computer का। यदि आप इस डायग्राम को समझें तो जब भी कोई कमांड computer को दी जाती है तो सीयू यानी कि कंट्रोल यूनिट के पास पहुंचने वाली है। सीयू तय करेगा ये कमांड किस तरह की है, क्या एएलयू के पास जाएगी, आउटपुट यूनिट के पास जाएगी या कुछ डेटा स्टोर भी करना है मेमोरी में। तो जब कोई कार्य होता है तो कुछ भी स्टोर करना है, अगर मान लीजिए हमें कोई रिजल्ट स्टोर करना है, कोई इंफॉर्मेशन स्टोर करनी है, वो मेमोरी सेगमेंट में स्टोर की जाती है। तो मेमोरी एक अलग पार्ट है, आइए इसकी जानकारी लेते हैं हम। जैसे मैंने बताया कि किसी भी इंस्ट्रक्शन को, इंफॉर्मेशन को या रिजल्ट को अगर स्टोर करना है तो उसको स्टोर करने के लिए कोई ना कोई जगह तो चाहिए। तो computer में जहां इसे रखा जाता है उसे मेमोरी कहते हैं। computer मेमोरी में डायरेक्टली डेटा नहीं रखा जाता, उसको जीरो और एक के रूप में रखा जाता है। अर्थात जो भी इंफॉर्मेशन आप डालेंगे computer में, चाहे वो ए है, बी है, सी है, कोई नंबर है, कोई टेक्स्ट है, कोई फोटो है, उन सबको पहले जीरो और एक में बांटा जाता है, अर्थात उसे बाइनरी में कन्वर्ट किया जाता है। ये computer की वो भाषा है जिसमें computer अपनी बात समझता है। तो किसी भी इंफॉर्मेशन को जब आप समझाते हैं computer को तो computer उसे अपने हिसाब से जीरो एक में कन्वर्ट करता है और समझने की कोशिश करता है। तो इसे बाइनरी डिजिट्स कहा जाता है, जीरो एक से मिली हुई संख्याओं को। मुख्यतः ये संख्या आठ डिजिट से शुरू हो जाती है। आठ बाइनरी डिजिट का कोई भी एक कॉम्बिनेशन हो सकता है, जिसमें जैसे मैंने एग्जांपल के लिए one double zero double one double zero one लिया हुआ है। अगर आठ बिट्स इकट्ठे हो जाए तो उसे वन बाइट भी कहते हैं। तो एक बाइट में आठ बिट्स रहते हैं।
तो अभी हम मेमोरी की बात करते हैं तो मुख्यतः आप जब कुछ स्टोर करना चाहते हैं तो कोई जगह चाहिए। computer में वो जो जगह रहती है कुछ इंफॉर्मेशन, इंस्ट्रक्शन या रिजल्ट को स्टोर करने की, उसे मेमोरी कहते हैं। मेमोरी आपके पास दो तरह की रहती है, प्राइमरी और सेकेंडरी। आपके पास प्राइमरी मेमोरी जो रहती है वो computer के अंदर जो जुड़ी रहती है, मुख्यतः रैम और रोम रहती है। रोम सेक्शन computer के अंदर पहले से ही जुड़ा रहता है, जबकि रैम सेक्शन को आप बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। रोम में मुख्यतः वो इंस्ट्रक्शंस रहती हैं जो बाइस में सेव रहती हैं, जो मुख्य इंस्ट्रक्शंस computer को स्टार्ट करने के लिए आवश्यक रहती हैं, वो सारी इंस्ट्रक्शन रोम में रहती है। लेकिन एक बार computer ऑन हो जाता है तो उसके बाद जो आपको कार्य करने के लिए आपको मेमोरी चाहिए होती है वो मुख्यतः रैम ही होती है। तो इस तरह से computer की प्राइमरी मेमोरी दो तरह की है, रोम और रैम। computer को स्टार्ट करने से लेकर जब तक वह प्रॉपरली स्टार्ट नहीं हो जाता, उसके मुख्य जो कार्य रहते हैं वह computer की रोम में रहते हैं। एक बार जब computer स्टार्ट हो जाता है तो फिर उसके पश्चात किए हुए सभी कार्य रैम के अंदर ट्रांसफर हो जाते हैं। आपकी कैलकुलेशंस हैं, आपकी, आपका कोई काम है, मान लीजिए आपको ड्राइंग कर रहे हैं तो उसको एक रा फॉर्मेट में रैम में रखा जाता है। पर मान लीजिए एक बार आपने अपना काम फाइनलाइज कर लिया, अब इसको रखने के लिए आप सेकेंडरी मेमोरी का यूज करते हैं ताकि आप बाद में इसको देख पाएं। रैम की एक खासियत ये रहती है कि अगर लाइट चली जाए या computer बंद हो जाए किसी कारण से या कोई पावर फेलियर हो जाए तो उस केस में रैम किसी भी तरह से सेव नहीं कर पाएगी आपके डेटा को, आपकी इंफॉर्मेशन को। तो इसको सेव करने के लिए सेकेंडरी मेमोरी का प्रयोग किया जाता है। सेकेंडरी मेमोरी जैसे floppy disk, hard disk, CD, DVD, pen drive, memory cards, ये सब सेकेंडरी मेमोरी के उदाहरण हैं। इनकी एक खास बात यह है कि आप इन्हें अलग कर सकते हैं computer से और दोबारा प्रयोग भी कर सकते हैं यहीं से उसी डेटा को। तो इसका अर्थ ये हुआ कि जब आप कोई कार्य करते हैं तो जब तक वह कार्य पूरा नहीं हो रहा वो तो प्राइमरी मेमोरी के सेगमेंट में रहता है, लेकिन जैसे ही वो कार्य पूरा हो जाता है, आपने कुछ फिनिश किया ड्राइंग को और आप उसे सेव करके रखना चाहते हैं पिक्चर के रूप में, तो फिर आप उसे सेकेंडरी मेमोरी में स्टोर करेंगे। इसमें आप एक तरह से एग्जाम्पल ले लें, जैसे मोबाइल में आप फोटो खींचते हैं तो वो एक मेमोरी कार्ड में सेव किया जा सकता है या मोबाइल की इंटरनल मेमोरी में सेव किया जा सकता है। तो फोटो खींचने तक का सारा काम जो है वो एक रैम के रूप में हो रहा है, लेकिन जैसे ही आप फोटो खींच देते हैं, फाइल बन जाता है, तो फिर फोन में एक जगह पर उसे स्टोर कर दिया जाता है बाद में प्रयोग करने के लिए। इसी तरह से computer में सेकेंडरी मेमोरी में वो सारा डेटा स्टोर हो जाता है जो आपको चाहिए होता है। तो आप यहाँ से डेटा को दोबारा प्रयोग भी कर सकते हैं। एक और बात, यहाँ फ्लॉपी डिस्क अब आउटडेटेड है, नहीं प्रयोग होती। हार्ड डिस्क इंपॉर्टेंट है, computer के अंदर पहले से जुड़ी रहती हैं और computer के इंटरनल कंपोनेंट्स के रूप में भी आती हैं। हार्ड डिस्क एक्सटर्नल भी अवेलेबल है आजकल। इसके अलावा आप सीडी, डीवीडी और पेन ड्राइव का प्रयोग कर सकते हैं डेटा को राइट करने के लिए। इनमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि पेन ड्राइव, हार्ड डिस्क और फ्लॉपी इत्यादि से आप डेटा रीड राइट कर सकते हैं और दोबारा इन्हें प्रयोग करने के लिए अपने पास संभाल के रख सकते हैं। तो ये computer मेमोरी का एक सेगमेंट है। हालाँकि मैं आपको जानकारी दे दूँ, इसी सेशन में आने वाले सेक्शंस में हम इसको विस्तृत रूप से भी पढ़ने वाले हैं। अभी एक computer की परिभाषा के साथ जुड़ी हुई बेसिक टर्म्स की मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ और ट्रिपल सी में इन सब क्वेश्चंस को पूछा जाता है कि आपका प्राइमरी मेमोरी कितने प्रकार की है या सेकेंडरी मेमोरी कितने प्रकार की है, हार्ड डिस्क कौन सी मेमोरी का पार्ट है या रैम किस मेमोरी का पार्ट है, प्राइमरी का या सेकेंडरी का। तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, इसलिए जानकारी आपको यहाँ पे दी गई है। इसके अतिरिक्त अब मैं नेक्स्ट पार्ट पे आता हूँ। थर्ड जो कंपोनेंट है इनपुट डिवाइसेस है, जिससे computer को इंस्ट्रक्शन दी जा सकती है। computer को इंस्ट्रक्शन देने के लिए आप कीबोर्ड, माउस, जॉयस्टिक और इन सब डिवाइसेस का प्रयोग करते हैं। आप जब कीबोर्ड पे कुछ टाइप करेंगे तो computer के पास पहुँच जाएगा और वो उसको एक इंस्ट्रक्शन मानेगा। इस तरह से आप माइक से बोल के भी अपनी इंस्ट्रक्शन पास कर सकते हैं और माउस से क्लिक करके अपनी इंस्ट्रक्शन पास कर सकते हैं। ये सभी इंस्ट्रक्शन सीपीयू के पास जाएँगी, फिर एएलयू और कंट्रोल यूनिट इस पे कार्य करेंगे। कोई डेटा अगर सेव करना होगा तो उसे मेमोरी में सेव किया जाएगा। फाइनली जो आउटपुट आएगा उसे आउटपुट डिवाइसेस पे शो किया जाएगा। तो इसका अर्थ ये हुआ, मैं आप अगले सेगमेंट में आपको आउटपुट डिवाइसेस की जानकारी दे दूँ। फाइनली जब कुछ आपका आउटपुट अवेलेबल हो जाता है, सीपीयू को पता लग जाता है जो इंस्ट्रक्शन उसे मिली, जो डेटा उस पर मिला इनपुट डिवाइसेस से, सीपीयू ने उस पर पहले कार्य किया अर्थात प्रोसेसिंग किया सीयू और एएलयू की सहायता से, और फिर उसके पश्चात जो फाइनल आउटपुट तैयार हुआ उसे वो आउटपुट यूनिट के पास भेजना चाहता है। तो आउटपुट यूनिट वो है जिसमें यूजर देख सकता है कि परिणाम क्या आया है। जैसे एलसीडी, जहाँ पे विजुअल फॉर्मेट यानी कि वीडियो के फॉर्मेट में दिखाया जाएगा। अगर कुछ प्रिंट आउट लेना चाहते हैं तो प्रिंटर, और अगर आप स्पीकर से कुछ आउटपुट चाहते हैं तो स्पीकर से। तो इस तरह से आप इन डिवाइसेस का प्रयोग करके computer का प्रयोग कर सकते हैं। अगर मैं इन चारों सेक्शन की बात करूँ तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, मेमोरी यूनिट है, इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है। तो इन सब पार्ट से मिलके आपका computer कार्य करता है। ये चारों एक यूनिट के रूप में जब कार्य करते हैं तो आपका कार्य बहुत आसान हो जाता है। अगले सेक्शन में हम computer के इतिहास की जानकारी लेंगे। धन्यवाद।